डियर चिल्ड्रेन, स्वागत है आप सभी का। बच्चों, Gautama Buddha के बारे में आप लोग जरूर जानते होंगे। आप लोगों ने इनके बारे में कई कहानियाँ पढ़ी हैं और आगे भी कई कहानियाँ पढ़ने के लिए आप लोगों को मिलेगा। Gautama Buddha बौद्ध धर्म के संस्थापक थे। उन्होंने बौद्ध धर्म को बनाया। उनका जन्म कपिलवस्तु में हुआ था और आज कपिलवस्तु नेपाल में पड़ता है। तो आइए हम लोग इस चैप्टर को पढ़ना शुरू करते हैं। यह है Ch11 और यह क्लास 5 का इंग्लिश बुक है और चैप्टर का नाम उनके नाम से ही दिया हुआ है, Gautama Buddha. Nearly 2500 years ago, Siddhartha Gautama was born in Kapilvastu, Nepal. आज से करीबन 2500 वर्ष पूर्व सिद्धार्थ गौतम का जन्म कपिलवस्तु में हुआ था। उनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था और जब वे संत बन गए तो उनका नाम Gautama Buddha हो गया था। और उनका जन्म कपिलवस्तु में हुआ था, नेपाल। आज के समय में कपिलवस्तु नेपाल में है। His father was King Suddhodana and his mother was Mahamaya. उसके पिता राजा शुद्धोधन थे और माता महामाया थी। His mother dead shortly after his birth. उनके जन्म के तुरंत बाद ही उसकी माता की मृत्यु हो गई थी। His father brought him up in great luxury. उसके पिता ने उसका पालन पोषण राजसी ठाट बाट से किया था। It was predicated about Siddhartha that he would be either a great king और ए ग्रेट स्पिरिचुअल लीडर। सिद्धार्थ के बारे में यह भविष्यवाणी की गई थी कि वह या तो बहुत महान राजा बनेगा या फिर एक महान धार्मिक संत बनेगा। King Suddhodana wanted Siddhartha to be a great king. राजा शुद्धोधन चाहता था कि सिद्धार्थ एक महान राजा बने। One day Siddhartha was sitting in the garden. एक दिन सिद्धार्थ अपने बगीचे में बैठा हुआ था। A flock of swan was flying over the garden. हंसों का एक झुंड बगीचे के ऊपर से उड़ते हुए जा रहा था। Suddenly a swan fell down. अचानक एक हंस नीचे आ गिरा। He ran and reached near the swan. वह दौड़कर हंस के पास पहुंचा। The swan was wounded. हंस घायल हो गया था। There was an arrow in its wings. एक तीर उसके पंख में लगा हुआ था। He pulled it out gently. वह धीरे धीरे उसे निकाल दिया। He nursed the swan. उसने हंस की मलहम पट्टी की। Then his cousin Devadatta came and said, give this swan to me, I have shot it. तभी उसका चचेरा भाई देवदत्त आ गया और उसने कहा, यह हंस मुझे दे दो, मैंने इसे मारा है। Siddhartha refused to give and said. Siddharth ने इनकार करते हुए कहा, you have tried to kill it, I have saved its life. तुमने इसे मारने का प्रयास किया है, मैंने इसका जीवन बचाया है। I will not give you this swan. मैं तुम्हें यह हंस नहीं दूंगा।
At last they went to the king. अंत में वे लोग राजा के पास गए। The king heard both of them. राजा ने दोनों की बातें सुनी। The king said, Devadatta has injured the swan but Siddhartha has saved it. राजा ने कहा, देवदत्त ने हंस को घायल किया परंतु सिद्धार्थ ने उसे बचाया। Devadatta has no right to take it. This is Siddhartha's swan. Devadatta को इसे लेने का अधिकार नहीं है, यह सिद्धार्थ का हंस है। आगे देखते हैं। When Siddhartha was quite young, he began to ask spiritual questions. जब सिद्धार्थ युवा हो गया तो वह आध्यात्मिक प्रश्न पूछना आरंभ कर दिया। In order to fill his mind, his father arranged his marriage. उसके मन को शांत करने के लिए उसके पिता ने उसका विवाह कर दिया। He was married to Princess Yasodhara at the age of sixteen. सोलह वर्ष की उम्र में उसका शादी राजकुमारी यशोधरा से हो गया। She gave birth to a son. उसका एक बेटा हुआ। He was named Rahul और उसका नाम राहुल था। One day Siddhartha was riding out in his chariot. एक दिन सिद्धार्थ अपने रथ से जा रहा था। He saw a wrinkled old man. उसने देखा एक बूढ़े आदमी को जिसके त्वचा में झुर्रियां पड़ गई थी। Another day he went out and saw a sick man. दूसरे दिन जब वह बाहर गया तो उसने एक बीमार व्यक्ति को देखा। Third time he saw a funeral dead man. तीसरी बार उसने एक मृत व्यक्ति को देखा। These sights shocked him. ये दृश्य उसको आश्चर्यचकित कर दिया। He had no knowledge of sickness, old age or death. उसको बीमारी, बुढ़ापा या मृत्यु के बारे में कोई भी ज्ञान नहीं था। The charioteer explained him that sickness, old age and death are essential part of life. सारथी ने वर्णन करते हुए उसे बताया कि बीमारी, बुढ़ापा और मृत्यु जीवन का अभिन्न अंग है। After some time he saw a holy man with a radiant face. कुछ दिनों बाद उसने एक पवित्र व्यक्ति को देखा जिसका मुख चमक रहा था। He decided to be a saint. उसने फैसला किया कि वह एक संत बनेगा। One night when everyone had gone to sleep, Siddhartha left the palace. एक रात जब सभी गहरी नींद में सो रहे थे उसी समय सिद्धार्थ महल छोड़कर चला गया। Siddhartha, who is also known as Gautama, went to the forest. Siddharth ही गौतम के नाम से जाना जाने लगा जब वह जंगल चला गया। He wandered in the Himalayas. वह हिमालय में भटकता रहा। He met many saints to know the truth of life. वह कई साधुओं से मिला जीवन की सच्चाई को जानने के लिए। They could not satisfy Gautama. वे गौतम को संतुष्ट नहीं कर सके। He reached Gaya in Bihar. वह बिहार के गया में पहुंच गया।
He sat under a peepal tree for meditation. वह एक पीपल के पेड़ के नीचे ध्यान लगाकर बैठ गया। He continued his meditation for a long time. उसने बहुत लंबे समय तक अपना ध्यान लगाए रखा। He saw light. उसने एक प्रकाश देखा। He had a vision of truth. उसे जीवन का सच्चा ज्ञान प्राप्त हुआ। He felt peace. उसने शांति महसूस किया। Then he became the Buddha an enlightened one. फिर वह बुद्ध हो गया और फिर बुद्ध से प्रबुद्ध हो गया, अर्थात उनके अंदर ईश्वरीय ज्ञान आ गया। GautamaBuddha went from one place to another place to spread the knowledge that he got. Gautama Buddha एक जगह से दूसरे जगह गए, जो ज्ञान उन्हें प्राप्त हुआ था उसे फैलाने के लिए। He founded a religion named Buddhism. उन्होंने एक धर्म की स्थापना की जिनका नाम बौद्ध धर्म है। He said all things will decay, man also dies. वे कहते थे सभी चीज़ें नष्ट हो जाएंगी, मनुष्य भी मर जाएगा। As long as man does not give up wrong desires he will suffer. जब तक मनुष्य गलत इच्छाओं को त्याग नहीं देता वह पीड़ित रहेगा, वह दुख सहते रहेगा। Monks must follow the noble eight fold path of wisdom. साधु ज्ञान मार्ग के आठ नियम का पालन अवश्य करते हैं। They are right thought, right desire, right speech, right conduct, right way of living, right effort, right mindfulness and right pleasure. वे हैं सही सोच, सही इच्छा, सही वाणी, सही आचरण, जीने का सही तरीका, सही प्रयास, सही मानसिकता और सही सुख। For ordinary people GautamaBuddha decided easier five fold path. Gautama Buddha ने सामान्य लोगों के लिए पांच ज्ञान मार्ग तय किए। They should not kill any creature. किसी जीव की हत्या नहीं करनी चाहिए। They should not steal anything. चोरी नहीं करनी चाहिए। They should not never tell a lie. कभी भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। They should not lose their character. अपनी आचरण नहीं खोना चाहिए। They should not drink wine. शराब कभी नहीं पीना चाहिए। He said have pity for those who are in pain, ignorance is the worst of all evils. उन्होंने कहा दुखी व्यक्ति पर हमें दया करना चाहिए, वैसे व्यक्ति को नज़रअंदाज करना बहुत बड़ा पाप है। Knowledge brings light. ज्ञान हमारे अंदर प्रकाश लाता है। No man is lower than another. कोई भी व्यक्ति किसी से छोटा नहीं है। A man should be judged only by his deeds. एक व्यक्ति को अपने कर्मों से स्वयं का आकलन करना चाहिए।
A lot of people become the followers of Lord Buddha. बहुत सारे लोग बुद्ध के शिष्य बन गए। They spread his message everywhere. वे अपने संदेश को सभी जगह फैलाने लगे। There was effect of his teaching from nobles to criminals. उनके शिक्षा का प्रभाव यह हुआ कि कई अत्याचारी लोग नेक व्यक्ति बन गए। A serial killer named Angulimal lived in forest. Angulimal नामक एक क्रमबद्ध हत्यारा जंगल में रहता था। He got this name due to his garland. यह नाम उसे उसके माला के कारण मिला था। Whenever he killed a man, जब वह किसी व्यक्ति को मारता था, he would cut his finger and add it to his garland. तो उसका एक उंगली काट कर अपने माला में पिरो लेता था। One day Gautama Buddha was passing through the forest. एक दिन Gautama Buddha उसी जंगल से गुजर रहे थे। Suddenly Angulimal appeared before him and ordered him to stop. अचानक अंगुलीमाल उनके सामने आ गया और रुकने का आदेश दिया। GautamaBuddha said, I have stopped, but when will you stop? Gautama Buddha ने कहा, मैं तो रुक गया, परंतु तुम कब रुकोगे? Angulimal could not understand its meaning. Angulimal उनका अर्थ नहीं समझ सका। Buddha told him to pluck a leaf from the tree. Buddha ने उसको एक पेड़ के पत्ता को तोड़ने के लिए कहा। He did it easily. उसने आसानी से तोड़ लिया। Buddha told him to fix it again on the tree. फिर बुद्ध ने उससे कहा कि जिस जगह से इसे तोड़ा है उसी जगह पेड़ पर इसे वापस लगा दो। He could not do it. वह ऐसा नहीं कर सका। Then Buddha said, if you can not give life to anyone, you have no right to take his life. तब बुद्ध ने कहा, जब तुम किसी को जीवन नहीं दे सकते तो तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है किसी का जीवन छीनने का। You should stop killing. तुम्हें हत्या करना बंद कर देना चाहिए। Angulimal fell on the feet of Lord Buddha. Angulimal उसके चरणों में गिर पड़ा। He became his disciple. वह उसका शिष्य बन गया। From that day he followed the path of non violence. और उस दिन से वह अहिंसा का मार्ग अपना लिया। GautamaBuddha went to Kapilavastu. Gautama Buddha Kapilavastu गए, जहां उनका जन्म हुआ था। वे अपने जन्म स्थान पे गए। He converted his father and family to his way of life. उन्होंने अपने पिता को परिवर्तित किए और अपने परिवार के जीवन जीने की तरीका को भी परिवर्तित किए। His son Rahul became a monk. उनका बेटा राहुल एक संत बन गया। His wife Yashodhara become a nun. और उनकी पत्नी यशोधरा भी एक महिला साधु, जिसे साध्वी कहा जाता है, वह एक साध्वी बन गई। Men of all caste become his followers. सभी जाति के लोग उनका शिष्य बन गए।
His teaching spread to all corners of the country and beyond. उनकी शिक्षा देश के कोने-कोने तक फैलता गया और देश के बाहर भी फैल गया। He spread the message of non violence in the world. उन्होंने दुनिया में अहिंसा का संदेश फैलाया। Buddha dead at the age of 80 in Kushinagar. Buddha का देहांत 80 साल की उम्र में कुशीनगर में हुआ था। यहाँ पर यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आइए हम लोग देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। यहाँ पे देख रहे हैं आप लोग, यहाँ पे वर्ड्स दिया हुआ है जो डिफिकल्ट वर्ड है, आप इसको पढ़कर याद कर लेंगे। और यहाँ पे क्वेश्चन इसका दिया हुआ है, आंसर these questions. इसके आगे देखते हैं और क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। यहाँ क्वेश्चन नंबर 2 में चूज करने के लिए दिया गया है, करेक्ट करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है। और इसके आगे क्वेश्चन नंबर 3 में गिवन वर्ड को देखकर इसमें भरना है, फिल इन द ब्लैंक्स है। और इसके आगे भी दिया हुआ है, आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 का ये हाफ पोर्शन यहाँ पे है। और क्वेश्चन नंबर 4 में कुछ इसमें दिया हुआ है, इन्फॉर्मेशन बतलाने के लिए कहा गया है सिद्धार्थ का, जैसे कि बर्थ प्लेस उसका कहाँ है, मदर्स नेम क्या है, तो इसमें कुछ भरा हुआ भी है और यहाँ पे लगभग सही भरा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 5 में कुछ ग्रामेटिकल क्वेश्चन दिया हुआ है जो कि यहाँ पे भरा हुआ है, और इसके अलावा भी शायद इसमें कुछ क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 6 में इसमें भरने के लिए दिया गया है और इस, यह एक ग्रामेटिकल क्वेश्चन है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है Ch11 का question answer. Answer this questions. What was predicated about Siddhartha? It was predicated about Siddhartha that he would be either a great king or a great spiritual leader. Why was the swan given to Siddhartha? The swan was given to Siddhartha because he has saved its life. Why was Siddhartha's marriage arranged? When Siddhartha was quite young, he began to ask spiritual questions. In order to fill his mind, his father arranged his marriage. How should a man be judged? A man should be judged only by his deeds. Who was Angulimal? Angulimal was a serial killer. What did GautamaBuddha tell Angulimal to do? GautamaBuddha told him to pluck a leaf from the tree. He did it easily. After then, Buddha told him to fix it again on the tree. He could not do so. Question number 2 में चूज द करेक्ट ऑप्शन, इसमें 4 ऑप्शन दिया हुआ है जिसमें से एक सही है और उसका मैंने डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है, जैसे ए का 1 नंबर, बी का 2 नंबर, इस प्रकार से आप यहाँ देखकर अपने बुक में टिक लगा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 में दिए हुए वर्ड से आपको चुन कर यहाँ पे भरना है, तो इसका मैंने डायरेक्ट आंसर दे दिया है, आप यहाँ पे देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर 4 में भी मैंने डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है, यहाँ पे सिद्धार्थ का कुछ इन्फॉर्मेशन मांग रहा है तो यहाँ पे मैंने उसको दे दिया है, आप इसको देखकर भर सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव में fill in the blanks with collective noun, यहाँ पे कलेक्टिव नाउन को चूज करके सही भरना है। तो यहाँ पे मैंने उसका डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है, आप इसको देखकर भर सकते हैं अपने बुक में। और अंत में क्वेश्चन नंबर सिक्स में इसमें सूटेबल वर्ब यहाँ पे भरना है, उसमें से चूज करके दो वर्ब दिया हुआ है, उसमें से एक सही है उसको आपको भरना है। तो यहाँ पे मैंने उसका डायरेक्ट आंसर दे दिया है, आप इसको देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। और यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आपको हमारे इस वीडियो से थोड़ा भी पढ़ाई में मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए। इसी तरह के और भी चैप्टर की वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।